गायत्री के पांच बेटे नरेश, महेश, गणेश, मोहन, सोहन और पांच बहुएं आशा, निशा, सुमन, सीमा और सुजाता थीं। उसकी पांचों बहुएं तरह तरह के खाने बनाने में कुशल थीं।
माँ जी, मैं ऐसी कड़ी चावल बनाती हूँ कि खाने वाला उंगलियां चाटता रह जाए। ओ माँ जी, हमरे जैसा दाल सब्जी और रोटी तो कोई बना ही नहीं सकत। जो खाए तृप्त हो जाए।
सच बोलूं सासू माँ, जो आप मेरे हाथ के बने तंदूरी नान और पराठे खा लें तो खुश हो जावें। रायता भी स्पेशल बनाती हूँ मैं। आशा, निशा और सुमन की खूबियां सुनकर गायत्री बहुत खुश होती है और फिर सीमा और सुजाता से कहती है, क्यों री सीमा और सुजाता बहू, तुम दोनों में भी कोई ऐसी खूबी है या बस बना बनाया खाना ही खाना जानती हो?
ऐसी बात ना है माँ जी, मैं मटन, चिकन और बिरयानी बनाती हूँ तो गजब ढा देती हूँ। खाने वाला पेट भरने पर भी खाता ही रहता है। और माँ जी, मैं बड़े ही मज़ेदार छोले भटूरे बनाती हूँ। चटनी और अचार की तो पूछो ही मत, छोले भटूरे के स्वाद में चार चांद लगा देता है।
अपनी पांचों बहुओं के पाक कौशल के बारे में सुनकर गायत्री बहुत खुश होती है और उनसे कहती है, तुम सब इतने अच्छे अच्छे खाने पका लेती हो, यह सुनकर बड़ी खुशी हुई। आज से तुम सब बारी बारी से अपनी अपनी पसंद का खाना बनाकर खिलाया करो, मेरे बेटे खुश हो जाएंगे। गायत्री के चारों बेटे नरेश, महेश, गणेश, मोहन और सोहन एक चीनी कारखाने में काम करते थे। काम अच्छा चल रहा था, मगर एक दिन पांचों भाई मुंह लटकाकर घर आते हैं। बेटा, अरे आज तुम इतने उदास होकर घर क्यों लौटे?
माँ, चीनी का कारखाना बंद हो गया,
इसीलिए हमारी नौकरी चली गई।
हम बेरोजगार हो गए माँ।
तुम दुखी मत हो बेटा, मेरे पास तुम सबके लिए एक खास रोजगार है, अब हम वही रोजगार करेंगे। गायत्री समझदार थी। वह अपनी पांचों बहुओं के पाक कौशल का अच्छे से फायदा उठाना जानती थी। इसीलिए गायत्री अपनी पांचों बहुओं के लिए ढाबा खोलने का फैसला करती है और कहती है, बेटा नरेश, महेश, गणेश, मोहन, सोहन और बहुओं, इधर आओ जरा।
क्या बात है माँ?
सुनो, मैं सोच रही हूं कि क्यों ना हम एक ढाबा खोल लें, तुम्हें रोजगार मिल जाएगा बेटा।
पर ढाबे में खाना कौन बनाएगा माँ?
मेरी पांचों बहुएं तरह तरह का खाना बनाने में निपुण हैं बेटा, ये खाना बनाएंगी और तुम खिलाओगे। क्यों, सही कहा ना?
ओ माँ जी, ई तो आपने बिल्कुल सही कहा।
इसके कुछ दिन बाद गायत्री अपनी बहुओं के लिए एक ढाबा खोलती है और उसका नाम panch bahuo ka dhaba रखती है।
गायत्री की पांचों बहुएं तरह तरह के खाने बनाती और गायत्री खाने का ऑर्डर लेती। उसके पांचों बेटे खाना परोसते और ढाबे के दूसरे काम संभालते।
अब भैया मेरे लिए दो प्लेट छोले भटूरे पैक करा दीजिए।
बेटी सुजाता, दो प्लेट छोले भटूरे पैक कर दो।
जी माँ जी, अभी पैक कर देती हूँ।
तभी कई और लोग खाना खाने आ जाते हैं और अपनी अपनी पसंद का खाना ऑर्डर करते हैं।
मुझे कड़ी चावल का प्लेट दो। मुझे तंदूरी नान खाना है। मुझे मटन करी और पराठा दो।
ठीक है, भाई अभी लाता हूँ।
गायत्री की पांचों बहुएं अलग अलग तरह का स्वादिष्ट खाना बनाती और अलग अलग तरह का खाना खाने वाले लोगों को एक ही ढाबे में अपनी अपनी पसंद का खाना मिल जाता। इसीलिए लोग पांच बहुओं के ढाबे पर ही खाना खाना पसंद करने लगे।
माँ, हमारा ढाबा तो बहुत अच्छा चल निकला।
बेटा, यह सब तो तुम्हारी पत्नियों के आपसी मेल जोल का नतीजा है। जब तक बहुओं में एकता रहेगी, ढाबा बढ़िया ही चलेगा। हाँ, गायत्री की बात सच ही निकली। जब तक उसकी पांचों बहुएं अपना अपना काम ईमानदारी से करती रहीं, ढाबा बहुत अच्छा चलता रहा। मगर फिर अचानक ही पांचों बहुओं में आपस में अनबन रहने लगती है।
मेरे कढ़ी चावल खाने वाले ग्राहक तुम सबसे ज्यादा होते हैं। रहने दो, फेंक मत, झूठी कहीं की। हमारे ढाबे पर सबसे ज्यादा ग्राहक मेरे बनाए छोले भटूरे खाने वाले ही तो होते हैं।
तुम दोनों बात तो ऐसे कर रही हो जैसे तंदूरी नान और पराठे खाने तो कोई आता ही नहीं। मैं नान और पराठे ना बनाऊं ना तो हमारे ढाबे पर आधे भी ग्राहक ना बचे। हाँ। इस तरह धीरे धीरे गायत्री की बहुओं का आपसी मेल खत्म होता जाता है और ढाबा चलाना मुश्किल हो जाता है। बहुओं के कलह के चलते गायत्री ढाबे पर ताला लगाने का फैसला कर लेती है और कहती है, सुनो आशा, निशा, सीमा, सुमन और सुजाता, या तो पहले की तरह एकता से मतलब मिलजुल कर ढाबा चलाओ, वरना मैं इस पर ताला लगा देती हूँ।
कल ताला लगाते आज लगा दो माँ जी, पर अब मैं इनके साथ मिलकर काम नहीं कर सकती। हाँ, मैं भी नहीं कर सकती और मैं भी नहीं करूंगी।
बहुओं का ऐसा रवैया देख गायत्री ढाबा बंद कर उस पर ताला लगा देती है और अपनी पांचों बहुओं से कहती है, अब तुम पांचों घर जाओ और अपनी अपनी पसंद का खाना बनाकर अपने पति परमेश्वर को खिलाओ। कल से इस ढाबे में चाय की दुकान चलाऊंगी, कम से कम मेरा गुजारा तो ढंग से होगा। इस तरह गायत्री ढाबे को चाय की दुकान बना देती है और उसकी पांचों बहुएं उसके बेटों को खाना बनाने के अपने अपने हुनर के हिसाब से अलग अलग ढाबे खोलने के लिए मनाने लगती हैं।
क्यों ना हम कढ़ी चावल का ढाबा खोल लें, खूब चलेगा।
दुनिया में मटन चिकन खाने वालों की संख्या कम ना है, इसलिए हम मटन चिकन का ढाबा खोलकर खूब कमाई कर सकते हैं।
मन तो नहीं मानता, पर तुम कहती हो तो ये भी करके देख लेते हैं।
इस तरह पांचों बहुएं अपने अपने पतियों को मनाकर किराए पर दुकानें लेकर अपने अपने ढाबे खोल लेती हैं।
क्यों भाई, कढ़ी चावल के अलावा कोई नान या पराठा भी है क्या?
नहीं साहब, वो तो नहीं है। नान या पराठा खाना है तो वहां गणेश के ढाबे पर चले जाइए।
पहले ग्राहक को जो भी पसंद आता था एक ही जगह पर मिल जाता था। साथ ही सभी बहुएं एकता से मन लगाकर काम करती थीं तो खाना स्वादिष्ट भी बनता था। इसीलिए ग्राहक आते थे और ढाबा अच्छा चलता था। मगर बहुओं की फूट के कारण सबके अलग-अलग ढाबे हो जाने से ग्राहक उन्हें छोड़ दूसरे बड़े ढाबों पर जाने लगे। इसी कारण कुछ ही दिनों में उनके ढाबे ठप होने लगे और दुकानों का किराया चुकाना भी मुश्किल होने लगा।
क्या खाक ढाबा चल रहा है, दुकान का किराया तक नहीं निकल पा रहा।
इसमें मैं क्या कर सकती हूँ?
और कौन कर सकता है? जो काम सबके मिलजुल कर करने से अच्छा चल रहा था, वो तुम सबकी फूट और कलह के कारण बर्बाद होकर रह गया है।
जैसे आशा के साथ होता है वही अन्य सबके साथ होता है।
क्यों भाई, मटन चिकन के अलावा सादा सब्जी रोटी नहीं मिलेगी क्या?
नहीं मिलेगी भाई।
हट, ढाबा खोलकर बैठ गए और खाने की व्यवस्था है नहीं।
धीरे धीरे गायत्री की पांचों बहुओं को समझ आ जाता है कि काम को मिलजुल कर करने से जो सफलता मिल सकती है वह सफलता अकेले करने से नहीं मिल सकती। वे पांचों मिलकर ढाबा चलाएं तो उनकी अच्छी कमाई हो सकती है। यह समझ आते ही गायत्री के पांचों बेटे और बहुएं उसके पास आकर माफी मांगने लगते हैं। नरेश कहता है,
माँ, हमें माफ कर दो, हमसे बड़ी भूल हो गई।
माँ जी, अब हमने समझ लिया कि मिलजुल कर काम करना ही अच्छा होता है। काम को मिलकर करने से ही कामयाबी मिलती है।
इसीलिए हम panch bahuo ka dhaba फिर से शुरू करना चाहते हैं माँ।
पर याद रखना, इस बार कलह पैदा हुई तो कभी माफ नहीं करूंगी। हाँ,
कभी नहीं होगा माँ जी कलह, हम सदा मिलकर काम करेंगी।
उस दिन के बाद सचमुच ही गायत्री की पांचों बहुएं मिलजुल कर काम करने लगती हैं और panch bahuo ka dhaba खूब चलने लगता है। ताशी के पिताजी मिट्टी के बर्तन बनाते थे। उसके पिताजी जब भी बर्तन बनाने के लिए मिट्टी गीली करते, उसकी खुशबू से ताशी मचल जाती और उसका मन करता कि मुट्ठी भर कर मिट्टी खा जाए।
ताशी चुपके से अंदर जाती और कोई ना कोई मिट्टी का बर्तन तोड़कर बिस्किट की तरह खा जाती। इसी तरह बचपन से ही उसे मिट्टी खाने की आदत पड़ गई और ये आदत शादी के बाद भी नहीं छूटी। ताशी के पति शैलेश बोले,
ताशी, तुम तो बहुत दुबली हो, यहाँ ऐसे नहीं चलेगा, तुम्हें खूब सारा खाना खाना पड़ेगा। बताओ, तुम्हें खाने में क्या पसंद है?
मिट्टी।
क्या मिट्टी?
ताशी एकदम से डर गई और सोचने लगी,
अ, अ, अरे ये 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 मैं क्या बोल गई? अ, जी मिट्टी नहीं, मैंने कहा खट्टी, खट्टी, मुझे खाने में खट्टी चीजें बहुत पसंद है।
जब भी वह मायके से ससुराल जाती तो मिट्टी के बर्तनों के टुकड़े अपने बैग में चुपके से भरकर ले आती और उन्हें खाती रहती। ताशी की सास भवानी ने कहा, बहू, तुम जब भी मायके जाती हो बैग भरकर लाती हो। तुम्हारे पिताजी गरीब आदमी हैं, उनसे इतना कुछ मत लाया करो।
मम्मी जी, ये सब उनका प्यार है जिसे वो मेरे बैग में जबरदस्ती भर देते हैं। बताइए फिर मैं कैसे ना लाऊं?
ये सुनकर भवानी चुप हो जाती। इसी तरह ताशी अपनी चालाकी से मिट्टी वाली बात छिपा लिया करती थी। एक दिन ताशी सोचने लगी,
क्या करूं, अपने घर तो मिट्टी के बर्तन फोड़कर खाती रहती थी, लेकिन यहाँ यहाँ क्या खाऊं? एक काम करती हूँ, मम्मी जी ने पूजा के लिए मिट्टी के दीपक लाकर रखे थे, वही खा लेती हूँ।
अभी उसने दीपक उठाकर खाया ही था कि उसकी सासू माँ आ गई और बोली, बहू, तुम दोपहर के समय मंदिर में क्या कर रही हो? बहुत देर से अपने चश्मे ढूंढ रही हूँ, मिल ही नहीं रहे। तुमने तो कहीं नहीं रख दिए। अब ताशी का मुंह खाली हो तो कुछ बोले, अगर मुंह चलाते हुए कुछ बोली तो सासू माँ मंदिर में कुछ खाते हुए देख दुनिया भर की सुना डालेंगी। वह हाथ से इशारा करके बाथरूम की तरफ भागी और मुंह की मिट्टी जल्दी से खाकर बाहर आई। भवानी ने पूछा, अरे क्या हुआ बहू, तुम ठीक तो हो?
हाँ मम्मी जी, मैं ठीक हूँ। वो मेरा मन बेकार सा हो रहा था, इसलिए कुछ देर भगवान का ध्यान करने चली आई, लेकिन फिर भी कंट्रोल नहीं हुआ, उल्टी हो गई, तभी तो बाथरूम की तरफ भागी।
अरे बहू, कहीं कोई खुशखबरी तो नहीं है?
नहीं नहीं मम्मी जी, ऐसी कोई बात नहीं है। आओ मैं आपका ना चश्मा ढूंढ कर देती हूँ।
चलो अभी रहने दो, मैं जरा डॉक्टर के पास जा रही हूँ। खांसी है कि रुकने का नाम ही नहीं ले रही, थोड़ी देर में आती हूँ।
हे भगवान, अच्छा हुआ बच गई, वरना सासू माँ को पता चल जाता कि मैं मिट्टी खाती हूँ।
लेकिन अब मैं मिट्टी कहाँ से खाऊंगी? इसके बिना तो मुझसे रहा ही नहीं जाता।
करीब एक घंटे बाद भवानी हाथ में एक घड़ा लेकर घर आ गई। अपनी सास के हाथ में मिट्टी का मटका देखकर ताशी बहुत खुश हुई और बोली,
लगता है भगवान ने आज मेरी अंतरात्मा की आवाज सुन ली, तभी तो मम्मी जी मिट्टी का मटका लेकर आई हैं। बस चल गया चार छह दिन का मेरा काम। मम्मी जी आ गई आप? क्या बताया डॉक्टर ने? और हाथ में ये मटका कैसे?
जरा सांस तो लेने दो बहू। हाँ, डॉक्टर ने कहा है कि फ्रिज का पानी बिल्कुल बंद कर दूं, इसी वजह से खांसी नहीं जा रही। डॉक्टर ने कहा है कि मिट्टी के मटके का पानी पिया करो, इसीलिए ये मटका खरीद लाई। अब इसमें पानी भरकर रख दो ताकि ठंडा हो जाए। बहुत जोर से प्यास लगी है। ताशी मटके की तरफ भूखी आंखों से देखती रही। वह उसे लेकर रसोई में गई और उसमें पानी भरने लगी। उसमें पानी भरते ही उसकी खुशबू पूरी रसोई में फैल गई। खुशबू आते ही ताशी के मुंह में तो पानी आ गया। जब तलब बेकाबू हो गई तो वह मटके को बाहर से चाटने लगी और अंत में इच्छा विजयी हुई और वह मटका तोड़कर मिट्टी को खाने लगी।
हाँ, मजा आ गया। लेकिन लेकिन अब मम्मी जी को क्या जवाब दूंगी?
उसे उपाय सूझा। वह जोर से चिल्लाई,
अब मम्मी जी आपको चीजें खरीदने नहीं आती तो खरीदती क्यों हैं?
क्या हुआ बहू, क्यों गला फाड़ रही हो?
मम्मी जी इस मटके की मिट्टी जरा भी अच्छी नहीं है। देखो तो, जैसे ही हाथ से पकड़ा तुरंत टूट के हाथ में आ गया।
बेड़ा गरक हो उनका जो मिट्टी में भी मिलावट करते हैं। हाँ, अब क्या ही कहूं, कल दूसरे से मटका ले आऊंगी। लाओ अब फ्रिज का पानी ही दे दो, गर्मी में प्यास के मारे गला सूख गया है। अगले दिन भवानी एक नया मटका और ले आई। वह ताशी से बोली, लो बहू, आज नए दुकानदार से मटका लाई हूं। इस बार गारंटी दी है, जरा भी चटक जाए ना तो दो मटके मुफ्त में देगा। हाँ। ताशी ने सोचा,
अब तो मजा ही आ जाएगा। एक मटका तोड़ूंगी तो दो मटके आएंगे, यानी तीन मटके मेरे खाने के लिए काम आएंगे। लाओ मम्मी जी, धोकर पानी भर के रख दूं। न जाने कैसी खांसी हो गई है मेरी मम्मी जी को जो मटके का पानी पीना पड़ रहा है।
वह मटका रसोई में ले गई और उसमें पानी भरकर उसकी खुशबू का आनंद लेने लगी।
लेकिन इतना कहाँ रुका गया उससे। उसके मुंह में पानी भर आया और वह फिर से मटका तोड़कर खा गई।
मम्मी जी, आपको इस बार भी मटके वाले ने बेवकूफ बना दिया। देखो, पानी भरते ही टूट गया। अब इसमें मेरी क्या गलती?
तुम्हारी कोई गलती नहीं है बहू, लगता है किसी पर भरोसा करना ही बेकार है। मैं जाती हूँ उसे बताने, और उससे बदले में दो मटके ना लाई ना तो मेरा भी नाम भवानी नहीं। हाँ। ताशी मन ही मन मुस्कुराई और बोली,
जय हो भवानी, मम्मी जी कल्याणी, मेरे तो मजे ही आ गए। अब दो हफ्ते मिट्टी खाने का काम चल ही जाएगा।
क्रम चलता रहा। भवानी मटके लाती रही और ताशी फोड़ फोड़ कर खाती रही। एक दिन भवानी ने सोचा, आज मैं भी चुपके से देखती हूँ कि इतने मजबूत मटके रसोई में जाते ही कैसे फूट जाते हैं।
मेरी सासू माँ बहुत सीधी हैं, उन्हें तो पता ही नहीं चलता कि मैं ही मटके फोड़कर खा जाती हूँ। जय हो भवानी माँ की।
वह रसोई से बाहर आ ही रही थी कि बेहोश होकर गिर पड़ी। भवानी बेचारी अकेली क्या करती। शैलेश ऑफिस गया था और घर में कोई नहीं था। वह अपनी बहू को बेहोश देखकर चिल्लाने लगी, अरे अरे बाहर कोई है क्या? जरा अंदर आओ, देखो तो मेरी बहू को क्या हो गया है। आओ, अरे कोई आओ। आवाज सुनकर कुछ पड़ोसी अंदर आ गए और ताशी को हॉस्पिटल लेकर दौड़े।
अच्छा हुआ जो आप समय पर ले आए इन्हें। इन्हें पीलिया हुआ है, लीवर पर बहुत ज्यादा सूजन है। अगर ध्यान नहीं दिया गया तो लीवर ठप हो जाएगा, उसके बाद हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे। जांच में इनकी आंतों में मिट्टी जमी आई है, जिस कारण आंतों ने भी काम करना बंद कर दिया है। हालत बहुत क्रिटिकल है।
अब तक ताशी होश में आ चुकी थी। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। वह बोली,
मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई है। मैं मिट्टी खाती हूँ, शायद इसीलिए मेरे साथ ऐसा हुआ है। मम्मी जी, मैंने आपका बहुत नुकसान किया है, आपको धोखा दिया है और झूठ बोला है। ये सब उसी का परिणाम है।
बस बहू, चुप करो। मैं सब जानती हूँ कि मेरे सारे मटके तुमने ही फोड़ कर खा लिए, लेकिन कोई बात नहीं, बस तुम ठीक होकर घर चलो। हाँ, तुम्हारे बिना घर सूना है। डॉक्टर साहब, कुछ भी करके मेरी बहू को बचा लो। भवानी ने शैलेश को भी फोन कर दिया। वह भी तुरंत हॉस्पिटल चला आया। वहां जाकर सारे माजरे का पता चला। शैलेश ने कहा,
मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा ताशी, लेकिन तुम्हें कसम है कि तुम आज के बाद मिट्टी नहीं खाओगी।
मैं अब कभी मिट्टी नहीं खाऊंगी शैलेश। उसके बाद ताशी एक सप्ताह अस्पताल में रही और बिल्कुल ठीक होकर घर आ गई। आ गई मेरी मिट्टी खाने वाली बहू, लेकिन अब तुम्हें मिट्टी खाने की जरूरत नहीं है। मैंने तुम्हारे लिए काजू, बादाम और चने लाकर रखे हैं। ताशी मेरी प्यारी मम्मी जी कहकर उनके गले लग गई और फिर उसने हमेशा के लिए मिट्टी खानी छोड़ दी।